नमस्कार, MNS news live में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। झिल्पी तालाब में डूबे LIC के दो एजेंट। नागपुर शहर से लापता दो LIC agent की झिल्पी तालाब में गिरने से मौत हो गई। शुक्रवार दोपहर से दोनों लापता थे। शनिवार को तालाब में उनकी लाश दिखाई दी। तालाब के पास मिले दस्तावेजों से उनकी पहचान की गई। मृतकों में देवोजी बनर्जी और कमलेश शाहकार का समावेश है। पुलिस आगे की जांच कर रही है। शादी का झांसा देकर नाबालिग से दुष्कर्म। आरोपी शिवम सेन द्वारा शादी का झांसा देकर दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। युवती जरीपटका की रहने वाली थी। आरोपी ने जान पहचान बढ़ाकर नाबालिग से दुष्कर्म किया। उसके बाद शादी का झांसा देकर लगातार उसे अपना शिकार बनाता रहा। इस दौरान नाबालिग युवती गर्भवती हो गई। आरोपी ने डरा धमकाकर गर्भपात करा दिया। यह बात किसी को भी बताने पर आरोपी ने उसे जान से मारने की धमकी दी। सोशल साइट पर युवती से दोस्ती पड़ी भारी। नागपुर के एक व्यवसायी को सोशल साइट पर एक युवती से पहचान हो गई। दोनों में चैटिंग के जरिए अच्छी दोस्ती हुई। उसके बाद युवती ने व्यवसायी अरविंद दानी को शादी के झांसे में लेकर बड़ी रकम उठाने का प्लान बनाया। युवती ने कहा, आपसे शादी करने के लिए मुझे नौकरी छोड़नी पड़ेगी। बॉन्ड के अनुसार कंपनी को पैसा देना पड़ेगा, बैंक का कर्ज भी अदा करना है और भाई को पैसे की जरूरत है। ऐसे विभिन्न कारण बताकर पैसे लेती रही। पिछले एक साल से वह अरविंद से सिर्फ चैट कर रही थी। दोनों के बीच कभी बात भी नहीं हुई। इतने कम समय में उस युवती ने करीब 11 लाख रुपए अरविंद से ऐंठ लिए। अरविंद को उस पर संदेह हुआ तो मामला सामने आया। MNS news live की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi app download कीजिए और इस channel को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।